मासूम बच्ची से दरिंदगी के बाद उसे मौत के घाट उतारने वाले हैवान के पकड़ाये जाने के बाद नेताओं ने भी अपने तीखे तेवर दिखाए हैं और कुछ इस अंदाज में अपना गुस्सा जाहिर किया है देखिए ये रिपोर्ट मासूम बच्ची से हैवानियत करने वाले आरोपी को पुलिस ने पकर तुलिया है लेकिन बावजूद इसके लोगों का गुसा कम होने का नाम नहीं ले रहा है बीजेपी अनुसुचित जाती मोचा के नगरध्यक्ष राजेश शिरोडकर ने आरोपी का सर काट कर लाने वाले को इनाम देने का ऐलान कर दिया है अच्छा भी उसका उठाऊंगा उसको जमानत कराने के लिए पुरा पैसा भी में दूँगा इसे लोगों को कभी जिन्दा नहीं छोड़ना चाहिए जब सरकार प्रसाशन को पता था कि इस तरह से मंसोर में घटना करकर आया तो इसे आरोपी को जमानती नहीं देना चाहिए आज उस परिवार पे क्या भी तरे चार साल की बच्ची को उन्हें किते गंदे तरीके से क्या करा होगा भगवानी जानता हो किस तरीके से उस बच्ची के साथ हथसा हुआ आज उसका परिवार पुरा विभत सेगा एसे लोगों को गला घुट के मट डलना चाहिए और मैं खुद अगर मेरे हाथ आगा तो मैं खुद उसको जान से माड़ा गूँ अभी हम जिस भी तरह से हमारे संगडन में हम चर्चा करके आर्थी ग्रूप से जो भी सयोग रहेगा हम उस पुरे परिवार को करेंगे और कहीं भी इस तरीके से अगर वो दिखता है या किसी को भी दिखता तो हमें बता है हम खुद उसको अपने हाथों से मारे हैं हम कल इसी विशे को लेकर हम माननी डियाई जी साप से कल मिलने जा रहे है कॉट ना कोई सजा कुछनी सिदेश का एंकाउंटर करो कि जब अगर माननों किसी पुलिस कर्मी या किसी बड़े वेक्ती पर इस तरह का वो होता है तो आप लोग एंकाउंटर तो करते ही है ना इसे भी दुरदानत अपरादी की तरह इनका एंकाउंटर करना चाहिए कॉंग्रेसी नीता भी गुसा जाहिर कर रहे है और वहश्याना हरकत करने वाले दरिंदे के खिलाफ मुखर हो गए है कुल मिलाकर मासूम बच्ची के साथ दरिंदगी करने वाले राक्षस के खिलाफ अब कड़ा वातवरन भी बन गया है वीर रिपोर्ट, MP News इन दौर